हेलो एंड welcome student, आप सभी का स्वागत है The Online Guru में। मैं हूं SUNIL SHARMA और आज हम यहाँ पे करने जा रहे हैं RIMC के GK के पेपर का, ठीक है, RIMC का Rashtriya Indian Military College के GK के पेपर का सॉल्यूशन। यहाँ पे आप लोगों को पता ही है कि टोटल 75 क्वेश्चंस आते हैं। इन 75 क्वेश्चंस को मैंने 25 25 के तीन पर्टिकुलर पार्ट्स में बाइफर्केट किया है। पहला पार्ट, दूसरा पार्ट और तीसरा पार्ट। पहला और दूसरा पार्ट अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो वो भी आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। और तीसरा पार्ट आज हम यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं और इसी पार्ट के साथ हमारा दिसंबर 2019 का GK का जो सॉल्यूशन है वो कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये है पार्ट नंबर फर्स्ट और पार्ट नंबर सेकंड। इन दोनों ही पार्ट का डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से आप लोग देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 पे आते हैं, जहां पे आपसे पूछा गया है कि इनमें से कौन सा ब्लड ग्रुप जो है उसे हम यूनिवर्सल रेसिपिएंट के नाम से जानते हैं। देखो दो चीज इससे रिलेटेड आपसे कभी भी क्वेश्चन पूछी जा सकती है, एक तो रेसिपिएंट से रिलेटेड और एक हो सकता है यूनिवर्सल डोनर के नाम पे, ठीक है। तो यहाँ पे जब कभी भी रेसिपिएंट का बात आपसे कहेगा तो आप लोग क्या करेंगे, ए बी करेंगे आप लोग, ठीक है, ए बी, और अगर स्पेसिफिक में भी आ जाता है तो ए बी पॉजिटिव करेंगे आप, ठीक है। जबकि अगर आपसे डोनर के बारे में बात की जा रही है तो ओ नेगेटिव आपका यहाँ पे आंसर होगा। अब इस चीज को थोड़े से एक सिंपल फैक्ट में हम लोग समझने की कोशिश करते हैं। देखो हम लोगों के जो ब्लड है उनमें एंटीजन पाया जाता है, ठीक है। उसी एंटीजन के कारण हम लोग यहाँ पे कुछ फैक्टर्स मानते हैं जिसके आधार पे हम लोग ये बोलते हैं कि हमारे पास ग्रुप क्या-क्या है अवेलेबल है। एक ग्रुप हम लोग बोलते हैं ओ से रिलेटेड, एक होता है ए से रिलेटेड, एक होता है बी से रिलेटेड और एक जिसमें ए और बी दोनों के ही एंटीजन अवेलेबल होते हैं। उसके बाद आ जाता है आर एच फैक्टर। इस आर एच फैक्टर के होने पे हम लोग इसको पॉजिटिव या नेगेटिव के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो अगर आर एच फैक्टर है तो पॉजिटिव और नहीं है तो नेगेटिव के नाम से जानते हैं। अब यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, ऊपर वाले चार्ट में आप देख रहे हैं ये डोनर है, ठीक है, जस्ट लाइक ओ नेगेटिव किस किस को दे सकता है, तो ए बी पॉजिटिव को दे सकता है, ए बी नेगेटिव को दे सकता है, ए बी पॉजिटिव को दे सकता है, ठीक है, ए नेगेटिव को दे सकता है, B positive, B negative, O positive, O negative, that means ये सबको दे सकता है, इसीलिए इसको यूनिवर्सल डोनर कहते हैं। जबकि रेसिपिएंट की बात आए तो देखो यहाँ पे ये ए बी जो है ये हमें इन सबसे ब्लड ले सकता है, ठीक है, इसलिए इसको क्या कहते हैं, ए बी को यूनिवर्सल रेसिपिएंट कहते हैं, ठीक है। तो इस चार्ट के अकॉर्डिंग भी आप लोग समझ सकते हैं कि कौन किस ब्लड ग्रुप वाले को ब्लड डोनेट कर सकता है और कौन किस ब्लड ग्रुप वाले से ब्लड ले सकता है, ठीक है।
क्वेश्चन में आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि व्हाट इज ऐसा यूनिट, ठीक है, सिस्टम इंटरनेशनल यूनिट बताना है आपको इलेक्ट्रिक करंट से रिलेटेड, ठीक है। तो देखो ऐसा यूनिट जो है इलेक्ट्रिक करंट का वो क्या होता है, एम्पियर होता है, ठीक है। यहाँ पे बात करें एम्पियर क्या होता है, तो देखो एक इलेक्ट्रिक वायर है जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, इसमें पर्टिकुलर इलेक्ट्रिक चार्ज जो है वो ट्रैवल कर रहा है, यहाँ पे आप मूव ऑन करते हुए देख पा रहे हैं, ठीक है। ये जो पर्टिकुलर चार्ज है इसके सरफेस पे जब मूव ऑन करता है, ठीक है, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि वन एम्पियर जो है वो इक्वल होता है किसके, वन कूलम पर सेकेंड के, ठीक है। तो वन कूलम पर सेकेंड के अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यही चीज हम लोग क्या कहते हैं, एम्पियर कहते हैं। दैट मीन्स इसमें से कितना चार्ज ट्रैवल कर रहा है, दैट इज एम्पियर. और इस चीज को मेजर करने के लिए हम लोग एक मशीन का यूज करते हैं जिसे हम लोग यहाँ पे कहते हैं एमीटर, ठीक है। तो एमीटर का भी नाम याद रखिएगा कि इलेक्ट्रिक करंट को मेजर करने के लिए जिसका यूज किया जाता है वो एमीटर है। क्वेश्चन में पूछा आपसे कि which one is the hottest planet of our solar system, हमारे सोलर सिस्टम का सबसे हॉटेस्ट प्लैनेट इनमें से कौन सा है। तो देखो सोलर सिस्टम में आपको पता ही है कि आप लोगों ने बेसिक फॉर्मूले से याद किया होगा कि my very efficient mother just serve us nuts, ठीक है। तो माई से मरकरी, वेरी, ठीक है, उस टाइप से आप देख रहे हैं Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून है। तो यहाँ पे देखो जो सन के सबसे ज्यादा पास है मरकरी, ये सबसे हॉटेस्ट नहीं है, ठीक है, जबकि सबसे हॉटेस्ट कौन है, जो सन के सेकंड क्लोजेस्ट प्लैनेट है, इसका नाम क्या है, वीनस है। अब देखो वीनस के बारे में अगर बात करें तो वीनस के अंदर जो एक एटमॉस्फेयर होता है, ठीक है, उसी एटमॉस्फेयर के कारण ये यहाँ पे सबसे हॉटेस्ट है। अदरवाइज सन के सबसे पास कौन है, तो मरकरी है। पूछा है आपसे कि एडीज एजिप्टाई जो मॉस्क्यूटो है उसके काटने से इनमें से कौन सी बीमारी हो सकती है। तो देखो एडीज एजिप्टाई जो मॉस्क्यूटो है ये आपके बॉडी में क्या करता है, डेंगू डिजीज को जनरेट करता है। डेंगू क्या है, मॉस्क्यूटो बॉर्न एक डिजीज है जो किसके कारण होता है, तो आप लोग याद रखेंगे इसका जो फैक्टर है वो क्या है, डेंगू वायरस है, ठीक है। तो डेंगू वायरस के कारण आप लोगों को डेंगू होता है और ये वायरस आपकी बॉडी में लाने का काम कौन करता है, ये एडीज इजिप्टाई मॉस्क्यूटो करता है। अब कैसे पता चलेगा कि किसी भी पर्सन को डेंगू हुआ है, ठीक है। तो देखो एडीज एजिप्टाई मॉस्क्यूटो के बारे में स्पेशली यहाँ पे जो फीमेल एडीज एजिप्टाई मॉस्क्यूटो है उसके बारे में कुछ चीज़ें नोन फैक्ट है हम लोगों को कि ये हमेशा साफ पानी के अंदर होते हैं, जहाँ पे स्टेगनेंट वाटर हो, बहुत टाइम से रुका हुआ लेकिन साफ हो, उसके अंदर इसके लार्वा होते हैं, ठीक है। सेकंड थिंग, इसकी फ्लाइंग कैपेसिटी कम होती है तो ये आपके लोअर बॉडी पार्ट में ज़्यादा बाइट करते हैं, ठीक है। तो इस टाइप की चीज़ें इनके बारे में नोन है, फिर भी हम लोगों को अपने आसपास में साफ सफाई मेंटेन करनी चाहिए। और इसमें सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम क्या होता है, तो आपके जितने भी जॉइंट्स हैं, बोन्स हैं, उनमें बहुत आपको पेन फील होगा, ठीक है।
क्वेश्चन में पूछा कि कौन सा इंडियन क्रिकेटर है जो कि सबसे फास्टेस्ट, जो कि क्या बन गए हैं, सबसे फास्टेस्ट 100 ओडीआई विकेट लेने वाले बन गए हैं। तो ये जो पर्सन है ये मोहम्मद सामी है, इनकी फोटो के थ्रू ही आप लोग इसको पहचान रहे होंगे। ये जो आ, काम इन्होंने किया न्यूजीलैंड के अगेंस्ट जब इनका मैच हुआ था उस टाइम पे किया था, और ये इनका फिफ्टी सिक्स्थ गेम था, ठीक है। आ, उसी के अंदर इन्होंने 100 ओडीआई विकेट ले लिए थे, तो सबसे फास्टेस्ट ओडीआई विकेट लेने वाले पर्सन बन गए ये। उसके बाद पूछा है कि कौन men's single Australian Open trophy 2019 को जीता है, तो यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर होगा नोवाक जोकोविक। नोवाक जोकोविक जो है उनके बारे में हम थोड़ा सा देखेंगे, ये कहाँ से हैं, सर्बिया से हैं, ठीक है। दूसरी चीज अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो ये जो 2019 का ऑस्ट्रेलियन ओपन है ये कहाँ पे हुआ था, तो आप लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि ये मेलबर्न पार्क के अंदर हुआ था, ठीक है, जनवरी में हुआ था 2019 में, ठीक है। अब सेकंड थिंग, ये इस इवेंट का जो ऑस्ट्रेलियन ओपन टूर्नामेंट है ये इस इवेंट का 107th टूर्नामेंट था, ठीक है, ये आप लोग याद रख लेंगे। तो जो नोवाक जोकोविक है इन्होंने किसको हराया, ठीक है, तो इन्होंने ये बेसिकली कहाँ के हैं, पहली चीज तो ये याद रख लीजिएगा ये सर्बिया के हैं। ये जीत गए थे ऑस्ट्रेलियन ओपन को और इन्होंने डिफीट किया था, ठीक है, किसे डिफीट किया था, राफेल नडाल को इन्होंने डिफीट किया था। और राफेल नडाल कहाँ के हैं, तो आप लोग यहाँ पे बोल देंगे कि ये स्पेन के हैं, ठीक है। तो नोवाक जोकोविक ने जो कि सर्बिया के हैं इन्होंने राफेल नडाल को हराया जो कि स्पेन के हैं और खुद क्या बन गए, ऑस्ट्रेलियन ओपन ट्रॉफी के मेंस चैंपियन बन गए। जबकि अगर यहाँ पे बात कर दी जाए वुमेन्स में अगर पूछ लेता, ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग वुमेन्स के अंदर भी बात कर लेते हैं। तो देखिए वुमेन्स में जो चैंपियन है वो कौन है, नाओमी ओसाका है, ठीक है। और नाओमी ओसाका कहाँ की हैं, जापान की हैं। ये यहाँ पे जीत जाती हैं, किनको हराया इन्होंने, तो आप बोल देंगे कि पेट्रा किटोवा को इन्होंने हराया, जो कहाँ से हैं, चेक रिपब्लिक से हैं, ठीक है, चेक रिपब्लिक से हैं, इनको इन्होंने यहाँ पे हरा दिया था, ठीक है। ये बेसिक बेसिक डिटेल्स याद रखिएगा आप। उसके बाद पूछा है आपसे कि किस मूवी को इंडियन ऑफिशियल एंट्री मानी गई थी ऑस्कर 2019 के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो मूवी थी गली बॉय थी, जिसमें आप देख पा रहे हैं यहाँ पे रणवीर सिंह हैं और आलिया भट्ट हैं। इन दोनों की जो मूवी थी ये बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म के लिए नॉमिनेट की गई थी, ठीक है। और ये जो ऑस्कर अवार्ड था ये ऑस्कर अवार्ड का नाइन्टी सेकेंड अवार्ड था, ठीक है, वो भी आप लोग याद रखेंगे।
पूछा गया है कि जो हेडक्वार्टर है सार्क का ये किस जगह पे लोकेटेड है, ठीक है। तो देखो सार्क का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, काठमांडू है। अब सार्क का फुल फॉर्म क्या होता है, तो आप लोग यहाँ पे देख लीजिएगा, साउथ एशियन एसोसिएशन, ठीक है, South Asian association for regional, ठीक है, रीजनल कोऑपरेशन, ठीक है, कोऑपरेशन, ये क्या है, सार्क का पूरा नाम है। अब इसके नाम से ही आप इसके बारे में समझ पा रहे हो कि साउथ एशिया के अंदर एक एसोसिएशन फॉर्म किया है इन्होंने, ताकि अपने ही रीजन में एक दूसरे को क्या कर सकें, सहयोग कर सकें, ठीक है। तो नाम से ही आपको पता चल गया कि ये क्यों हैं, कैसे हैं, ठीक है। इनका जो फॉर्मेशन हुआ था वो कब होता है, एट्थ ऑफ दिसंबर को 1985 में होता है, ठीक है। और उस पर्टिकुलर टाइम पे इनको फॉर्म किया गया और इनके कितने मेंबर हैं, तो आप बोलोगे इनके एट मेंबर हैं। और इन एट मेंबर के आप लोग यहाँ पे फ्लैग देख पा रहे हो, ठीक है। तो ये जो पर्टिकुलर मेंबर हैं ये कौन-कौन से हैं, तो देख लेंगे हम, बांग्लादेश है, ठीक है। सेकंड मेंबर यहाँ पे कौन है, भूटान है। फिर हम बात करें तो यहाँ पे इंडिया आ जाता है। फिर बात करें तो मालदीव्स आ जाता है यहाँ पे। फिर आप लोगों के पास क्या है, नेपाल है, ठीक है। नेपाल के बाद आप देखेंगे तो हमारे जो नेबर हैं पाकिस्तान है और क्या है, श्रीलंका है, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर जो हमारे पास मेंबर्स हैं ये अवेलेबल हैं, ठीक है, इसके अंदर। और यहाँ पे अगर हम लोग बात करें, ठीक है, तो इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है, नेपाल के अंदर एस्टेब्लिश है, ठीक है। तो ये इसके टोटल मेंबर्स यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। बाकी इसके ऑब्जर्वर नेशंस हैं जिनके बारे में हम लोग डिस्कस नहीं करने वाले। यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि चेयरमैन कौन है राज्यसभा के, ठीक है। तो यहाँ पे बात करें तो जब आपका क्वेश्चन पूछा गया था 2019 में, उस समय भी और एट प्रेजेंट की भी बात करें तो राज्यसभा की ऑलवेज आपको याद रखना है चेयरमैन कौन होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। अगर आपसे नाम पूछ लिया जाए, ठीक है, तो एट प्रेजेंट जो वाइस प्रेसिडेंट हैं हमारे वो याद रख लीजिएगा वेंकैया नायडू जी हैं, ठीक है, वेंकैया नायडू हैं। इनका नाम आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे क्योंकि वाइस प्रेसिडेंट को ही हमेशा राज्यसभा का चेयरमैन बनाया जाता है और at present vice president Venkaiah Naidu हैं। अगले क्वेश्चन में आपसे पूछ रहा है कि किस सिटी में इंडिया का पहला अंडर वाटर ट्रेन प्रोजेक्ट जो है ये चलाया जाएगा। तो आप लोग यहाँ पे आंसर देने वाले हैं कोलकाता। कोलकाता के अंदर जो आ, कोलकाता कहाँ पे है, वेस्ट बंगाल में अवेलेबल है और यहाँ पे इंडिया का पहला अंडर वाटर ट्रेन यहाँ पे चलाया जाने वाला है। और ये भी कहाँ पे चलाया जाएगा, तो आप बोलेंगे हुबली रिवर के अंदर चलाया जाएगा, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा।
फिर क्वेश्चन पूछा गया कि विच आर्मी टीम, कौन सी आर्मी टीम जीत जाती है fifth edition of international army scout master competition 2019। तो देखो ये कंपटीशन इंडियन आर्मी ने ही जीता है, ठीक है। ये बेसिकली फिफ्थ एडिशन था आर्मी स्काउट मास्टर कंपटीशन का, ठीक है। और ये कहाँ पे हुआ था, तो आप लोग देखेंगे कि इंडिया के अंदर ही कहाँ पे, जैसलमेर के अंदर हुआ था, ठीक है। जैसलमेर में इन्होंने किया था अगस्त 2019 में। और यहाँ पे टोटल कितनी टीम्स आई थी, तो यहाँ पे टोटल एट टीम्स आई थी, जिनके नाम आपको याद नहीं रखने, फिर भी एक बार सुन लीजिएगा। एक तो आर्मेनिया था, बेलारूस था, China, Kazakhstan, India, Russia, Sudan, Uzbekistan, ये सारे के सारे इसमें पार्टिसिपेट कर रहे थे। पूछा गया कि जिसकी यहाँ पे इमेज आप देख पा रहे हैं, कमोलिका बरी, ठीक है, ये कुछ दिनों पहले न्यूज में थी और आपको बताना है ये किस स्पोर्ट से रिलेटेड है। तो इमेज में ही आपको देखने को मिल रहा है कि ये आर्चरी से रिलेटेड है। बेसिकली आपके एग्जाम में ऐसे इमेज देके क्वेश्चन नहीं पूछते हैं, ठीक है। तो ये कहाँ से हैं, झारखंड से हैं, ठीक है, ये याद रख लीजिएगा, ये कहाँ से हैं, झारखंड से हैं। और इन्होंने क्या किया, ये वर्ल्ड आर्चरी यूथ कंपटीशन जो हुआ था, कहाँ पे हुआ था, मैड्रिड के अंदर। और मैड्रिड आप लोगों को पता है कहाँ पे है, स्पेन के अंदर अवेलेबल है। वहां पे इन्होंने हराया था, ठीक है, जो हाईएस्ट रैंकर हैं, किसको हराया था, तो आप बोलोगे सोनोडा वाका को इन्होंने हरा दिया था। सोनोडा वाका कहाँ के हैं, जापान की हैं। और कमोलिका बरी कहाँ की हैं, इंडिया की हैं। इंडिया में भी कहाँ पे, तो झारखंड की। इन्होंने क्या किया था, हराया था मैड्रिड स्पेन के अंदर एक कंपटीशन में, किसको, सोनाडो वाका जो कि जापान की हैं, इनको हराया था। और हराने के बाद ये इंडिया का सेकंड गोल्ड मेडल लाने वाली पर्सन बन गई थी आर्चरी में, ठीक है। तो ये बेसिकली आप लोग याद रखेंगे। फिर क्वेश्चन में बोल रहा है कि where was G twenty summit 2019 held, तो जी ट्वेंटी समिट कहाँ हुआ था, तो आप लोग बोलेंगे ओसाका जापान के अंदर ऑर्गेनाइज किया गया था ये मीटिंग। इस मीटिंग में आप लोगों को पता ही है कि जी ट्वेंटी कंट्रीज का ग्रुप है, जिसमें नाइनटीन तो क्या होती हैं, कुछ कंट्रीज होती हैं, और आपको यहाँ पे पता है साथ में यूरोपियन यूनियन भी इसका पार्ट है, इसीलिए इनको मिला के क्या नाम कर दिया गया है, जी ट्वेंटी नाम कर दिया गया है, ठीक है। ये जो समिट था ओसाका के अंदर हुआ था और इसका जो होस्टिंग थी वो भी किसने की थी, ओसाका जापान ने की थी, ठीक है। पूछा गया कि पेनिसिलियम क्या है, ठीक है, तो पेनिसिलियम जो है वो एक टाइप का क्या है, फंगस है, ठीक है। फंगस को आप लोग ऐसे समझ सकते हैं कि जब कभी भी कोई फूड है, जैसे लाइक आपने ब्रेड या चपाती को थोड़ा सा मॉइस्चर के साथ ओपन रख दिया तो कुछ दिनों बाद आपको उसमें वाइटिश ब्राउनिश लेयर देखने को जो मिलती है वो ही क्या होता है, पेनिसिलियम होता है। बेसिकली वो एक टाइप का क्या है, फंगस है, ठीक है। ये जो फंगस है इसका हम लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं, ठीक है। किसमें यूज करते हैं, तो आप लोग बोलेंगे एंटीबायोटिक बनाने में इसका यूज किया जाता है और ये बहुत सारे बैक्टीरिया को किल करने का भी काम करता है, ठीक है। क्वेश्चन में पूछ लिया आपसे कि मेटल ऑक्साइड नेचर में कैसे होते हैं, तो हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि मेटल ऑक्साइड जो है बेसिक नेचर में होते हैं। दैट मीन्स क्या होता है, बेस उनका फॉर्म होता है। कैसे होता है तो देख लेंगे हम यहाँ पे कि कुछ कुछ एग्जाम्पल है मेटल ऑक्साइड का। जस्ट लाइक अगर हम बोलें कि एसिड को अगर मैं बेस के साथ मिला लूँ, ठीक है, तो क्या बन जाता है, आप लोगों को पता है सॉल्ट एंड वाटर बन जाता है, ठीक है। ये क्या हो गया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हो गया, जब एसिड और बेस मिलकर सॉल्ट एंड वाटर बनाते हैं। तो यहाँ पे एग्जाम्पल के फॉर्म पे मैं ले लेता हूँ six H C L. H C L आप लोगों को पता है हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो कि एक बेस है। अगर इसमें मैं A L two O three मिला देता हूँ तो क्या बना लेता है, two A L C L three का फॉर्मेशन कर लेता है और साथ में एच टू ओ बना लेता है, ठीक है। तो ये एक टाइप का सॉल्ट है और ये एक टाइप का क्या है, वाटर है। तो इससे हम कह सकते हैं कि ये जो मेटल का ऑक्साइड है इसका नेचर क्या होगा, बेसिक नेचर होगा, ठीक है। बेस आप लोगों को पता है जिसका पीएच वैल्यू सेवन से अबव होता है, ठीक है। और ये लोग क्या करते हैं, ब्लू एसिड जो होता है वो क्या करता है, ब्लू लिटमस पेपर को रेड में बदलता है, जबकि बेस क्या करते हैं, रेड लिटमस पेपर को ब्लू में बदलते हैं। तो वो भी ध्यान रख लेना आप लोग। क्वेश्चन में पूछा कि जब हम कॉमन सॉल्ट मिलाते हैं डिस्टिल्ड वाटर में तो उससे क्या हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखो कॉमन वाटर जिसकी हम बात कर रहे हैं, यहाँ पे डिस्टिल्ड वाटर, इसका जो पीएच वैल्यू होता है, ठीक है, पावर ऑफ हाइड्रोजन जो है इसका, ये क्या होता है, सेवन होता है। और सेवन होने के कारण ये किसी भी टाइप का कंडक्शन नहीं करता, ठीक है। तो प्योर वाटर जो होता है वो कंडक्टर नहीं होता है, क्या होता है, इंसुलेटर होता है, ठीक है। ये याद रख लीजिएगा, जिस वाटर का पीएच क्या हो, सेवन हो, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, इंसुलेटर बोलते हैं। दैट मीन्स उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती, जैसे कि ये यहाँ पे आप देख पा रहे हैं डिस्टिल वाटर। जब सेकंड एग्जाम्पल पे आप लोग आओगे तो इसमें अगर हम लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा सॉल्ट मिक्स कर दें, ठीक है, जो कि इम्प्योरिटी है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी पास आउट हो जाएगी और बल्ब जलने लगेगा। तो दैट मीन्स डिस्टिल वाटर में जब हम सॉल्ट मिलाते हैं तो वो वाटर क्या बन जाता है, गुड कंडक्टर बन जाता है।
क्वेश्चन पूछा गया कि point at which all rays converge is term है, सारे के सारे रेज जहां पे कन्वर्ज हो जाएं उनको हम क्या कहते हैं। तो देखो यहाँ से बहुत सारी रेज आ रही है, ये वन टू थ्री फोर फाइव आप देख रहे हैं, ये सारे के सारे जिस जगह पे मिलते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, फोकल पॉइंट बोलते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग यहाँ पे याद रख लीजिएगा, ठीक है, इससे बेसिक रिलेटेड क्वेश्चंस भी पूछे जाते हैं। अब क्वेश्चन में आपसे बोल रहा है कि which of the following types of sources of energy do not produce carbon dioxide. That means इनमें से कौन सा ऐसा सोर्स है जो कार्बन डाइऑक्साइड को जनरेट नहीं करता। तो देखो यहाँ पे बेस्ट आंसर क्या होगा हमारा, विंड एनर्जी होगा, ठीक है। अब विंड एनर्जी के बारे में आप लोगों को पता ही है कि यहाँ पे जब हवा चलती है तो इस टाइप के जो व्हील्स होते हैं वो घूमते हैं और उससे इसका टरबाइन रोटेट होता है और इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करता है, ठीक है। तो ये बेसिकली ये कहा जा सकता है कि मैकेनिकल पावर को आप लोगों ने यूज में कर लिया, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी फॉर्म करने के अंदर या फिर अदर पावर जनरेट करने के लिए, वाटर पंप करने के लिए, ऐसे इसके यूजेस किए जा सकते हैं, ठीक है। लेकिन आप बोलोगे कि बाकी सोर्स ऑफ एनर्जी का क्या है, तो देखो हाइड्रो इलेक्ट्रिक एनर्जी में भी कुछ क्वांटिटी में कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस होता है और जियोथर्मल में भी होता है, लेकिन विंड एनर्जी में नहीं होता। तो आप लोग केवल विंड एनर्जी को आंसर चूज करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन में पूछ लिया कि किस इंडियन स्टेट ने सबसे ज्यादा जो बाउंड्री है वो large number of other state से कनेक्ट होती है, ठीक है। तो यहाँ पे देख लेंगे हमारे पास जो जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं उनके अकॉर्डिंग क्या होता है, ठीक है। अब देखो आंध्र प्रदेश आपको गिवन है, तो ये तो देखो बेसिक अगर आप लोग मैप स्टडी करते हैं तो आपका काम होगा, ठीक है। आंध्र प्रदेश ये रहा, ठीक है। आंध्र प्रदेश किसको टच करता है, एक उड़ीसा को, दो छत्तीसगढ़ को, थर्ड तेलंगाना को, फोर्थ कर्नाटका को और फिफ्थ तमिलनाडु को। तो आप यहाँ पे बोलोगे कि आंध्र प्रदेश फाइव को टच करता है। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो देखो one Rajasthan, two Gujarat, three Maharashtra, four Chhattisgarh और फाइव उत्तर प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो है वो फाइव को टच करता है। बिहार की अगर हम यहाँ पे बात करें तो बिहार देखो एक उत्तर प्रदेश, दूसरा झारखंड और तीसरा वेस्ट बंगाल, चौथा थोड़ा सा आप बोलोगे कि सिक्किम, लेकिन सिक्किम को ये टच नहीं करता, ठीक है। तो ये तीन को टच कर रहा है यहाँ पे। उत्तर प्रदेश की बात कर लो, देखो एक ये, ये दूसरा, ठीक है, ये तीसरा, ये चौथा, ये फिफ्थ, सिक्स्थ और सेवेंथ। तो सबसे ज्यादा को टच कौन कर रहा है, उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पे उत्तर प्रदेश आपका आइडिया होगा। तो मैप को आप लोग साथ में याद रखेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन में यहाँ पे जो आपसे पूछा गया इनमें से कौन सा फोक डांस है, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिक टेंशन अपने को क्या होता है कि जब सारे ऑप्शन एक जैसे देखने को मिले जो कि नॉर्मल डांस फॉर्म नहीं है, ठीक है, तो क्लासिकल डांस फॉर्म और फोक डांस फॉर्म में डिफरेंस करना थोड़ा प्रॉब्लम देता है, ठीक है। तो देखो फोक डांस ऐसे डांस होते हैं जो कि ग्रुप परफॉर्मेंस के लिए होते हैं, ठीक है, और किससे रिलेटेड होते हैं, तो ये जो फोक डांस हैं ये रिलेटेड होते हैं हार्वेस्ट ऑफ फूड से, ठीक है। तो हार्वेस्ट ऑफ फूड से रिलेटेड होंगे, जबकि बाकी के जो हैं क्लासिकल डांसेस हैं जो इससे रिलेटेड नहीं होते। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा बीहू करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद पूछा है कि which animal exclusively eat only eucalyptus eucalyptus leaf, ठीक है। इनमें से कौन सा जानवर है जो सिर्फ और सिर्फ यूकेलिप्टस की ही पत्तियों को खाता है और कुछ नहीं खाता? तो यहाँ पे ये जो जानवर है वो क्या है, काउला है, ठीक है, जिसका इमेज आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, ठीक है। काउला कहाँ पे रहता है, तो ये एक टाइप का बियर है जो कि ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाया जाता है, ठीक है, ये ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाया जाता है। क्वेश्चन में पूछा गया कि कालाहारी डेजर्ट जो है ये किस कॉन्टिनेंट के अंदर अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे अफ्रीका कॉन्टिनेंट का ये वाला जो एरिया है ये क्या है, कालाहारी डेजर्ट है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे क्या करेंगे, ऑप्शंस अफ्रीका को टिक आउट करेंगे, ठीक है। और मेरे को कमेंट करके बताइएगा कि इंडिया का जो सबसे लार्जेस्ट डेजर्ट है वो कहाँ है, और सेकंड क्वेश्चन आप लोग ये भी बताइएगा कि वर्ल्ड का लार्जेस्ट डेजर्ट कौन सा है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे देखते हैं, आपसे पूछा है कि ह्यूमन हार्ट में कितने चैम्बर्स होते हैं। तो देख रहे हो आप यहाँ पे सिंपल फोर चैम्बर्स होते हैं। ये जो फोर चैम्बर्स होते हैं इनको हम लोग क्या करते हैं, लेफ्ट और राइट में बाइफरकेट करते हैं, ठीक है। अब जो लेफ्ट पार्ट होता है यहाँ पे क्या होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, ठीक है, दैट मीन्स जिसमें ऑक्सीजन अवेलेबल हो, जबकि राइट हैंड साइड में कार्बोजनेटेड ब्लड होता है। बेसिकली क्या होता है, आपके हार्ट में जब लंग से आता है ब्लड, ठीक है, तो ये क्या हो जाता है, ऑक्सीजन के साथ होता है, बॉडी में आया, ये पंप करके बाहर चला गया, ठीक है, तो बाकी पूरी बॉडी में इसका सर्कुलेशन होता है। और इसी से हम बोल सकते हैं कि प्योर और इम्प्योर ब्लड का भी सेपरेशन करने का ये लोग काम करते हैं। तो हमारे जो पर्टिकुलर हार्ट के चैम्बर हैं वो कितने हैं, चार चैम्बर हैं। उसके बाद आपसे यहाँ पे पूछ रहा है कि ग्लूकोमा जो डिजीज है ये इनमें से किस बॉडी पार्ट को अफेक्ट करता है। तो ग्लूकोमा आईज को अफेक्ट करता है, ठीक है। बेसिकली क्या होता है, आईज के अंदर अपने जो ऑप्टिक नर्व्स होते हैं, ठीक है, ये ऑप्टिक नर्व को इम्पैक्ट करने का काम करता है, जिससे जो विजन है यानी कि देखने की कैपेसिटी है वो खराब होने लगती है। और बेसिकली जिनकी एज जो है वो 60 प्लस होने लगती है उनमें ये सबसे ज्यादा देखने को मिलता है।
और फिर आपसे यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन में पूछा गया था कि which country team emerged world champion, world champion बन के आए कौन? वर्ल्ड डिबेटिंग चैंपियनशिप 2019 में, जो कहाँ पे हुआ था? थाईलैंड में हुआ था। तो यहाँ पे चैंपियन बन के कौन आया? इंडिया चैंपियन बन के आया था, ठीक है। फर्स्ट टाइम इस हिस्ट्री के अंदर क्या हुआ, इंडिया चैंपियन बन के आया है वर्ल्ड स्कूल डिबेटिंग का, ठीक है। डिबेटिंग चैंपियनशिप थी ये बेसिकली, और ये कहाँ पे हुई थी? थाईलैंड के अंदर अवेलेबल हुई थी, तो आपको प्लेस भी अवेलेबल है। और टीम इंडिया से जो पर्टिकुलर पर्सन थे तेजस, ठीक है, ये कौन थे डिबेट करने वाले? तेजस सुब्रमण्यम, ठीक है, तेजस सुब्रमण्यम जो है ये सबसे बेस्ट स्पीकर के रूप में यहाँ पे डिनोट किए गए थे, ठीक है। तो इसको भी आप लोग याद रख सकते हैं। तो स्टूडेंट ये था हमारा आज का पूरा ओवरऑल सेशन और इसमें हमने सारे क्वेश्चंस को कंप्लीट कर लिए। अब Current Affairs के इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, अगर आप लोग वो चाहते हो तो ईच एंड एवरी संडे 10:15 पे हमारा लाइव सेशन होता है, उसको भी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा, ठीक है। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक कीजिए और शेयर तो जरूर से कीजिएगा, ठीक है। अपने अदर फ्रेंड्स को भी बताइए ताकि उनकी भी प्रिपरेशन अच्छे से हो सके, एक हेल्दी कंपटीशन देखने को मिले। और ऐसे ही वीडियो चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है। और अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो तो इन वेरियस प्लेटफॉर्म्स के लिंक आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहां से भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।